जहां पूरे देश में इन दिनों पर चंड गर्मी देखने को मिल रही है वेही माचल पर देश में भी पारा काफी उपर पहुँच रहा है ऐसे में जहां लोग अपने गरों से बाहर निकलने से टल रहे हैं बही सोलन जिला की शमरोण पंचायव के कुछ युवाओं ने सोलन राजगर्ण मार्ग पर दरजा के समीप लोगों को गर्मी से निजाद दिल्वाने के लिए धंड़े पानी की छबी लगाई जिसमें युवाओं के साथ नन्य बच्चों ने भी लोगों को धंड़े पानी लोगों को ठंडा पानी पिलाने में अपनी खूब भूमी का अदा की वहीं यहां से गुजरने वाले प्रेटकों वा राज्य के बाहर से आए हुए प्रेटकों ने इन युवाओं को खूब सरहा चबी लगाने वाले युवाओं ने कहा कि जहां ऐसी गर्मी में लोगों को घरों से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है ऐसे में सभी युवाओं ने सुबह से ही यहां से गुजरने वाले हर रहागीर के लिए ठंडे वा मीठे पानी की चबी लगाई और इसमें छोटे छोटे बच्चों ने भी उनका साथ दिया है जो की एक नेक कार है यहां सारे हमारा सहो कर रहे है तो यहां बड़ा अच्छा लग रहा है लोगों को जो की हम सुबह से पानी दे रहे और शाम तक हमारा कारे करम चलेगा वहीं यहां से गुजर रहे प्रेटकों का कहना है कि हिमाचल सच में ही दे भूमी है और यहां के लोग अच्छे हैं जो युवाओं ने गर्मी के इस मौसम में ठंडे पानी की छबी लगाई है इस यहां से गुजरने वाले सेकड़ों लोगों वा प्रेटकों को गर्मी से थोड़ी रहत जरूर मिल रही है यह आपने बहुत अच्छा प्रेयास है आपका गर्मी है तो इस टाइम पर बहुत जादा प्यास लगती है तो बहार से आने वाले टूरिस्टो के लिए स्पैशली बहुत अच्छा है और आसपस में जो लोग रहते हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा है हमें बहुत अच्छा लगा हम इतने दूर से ट्रैवल करके आ आ रहे थे तो हमें पानी पीने को मिला बहुत ही टेस्टी और बहुत अच्छा है ऐसा ही प्रियास जारी रखिएगा आगे भी और करिएगा तो बहुत अच्छा रहेगा डिली से नजबगर से बहुत बढ़ी है जो आपने छबील लगा के भले का काम का रखा है इस तपती दुपैर में सब को ठंडा कर रहे हो बहुत अच्छी बात है लगता है कि हमाचल में बहुत अच्छे है लोगों का रहार इतना अच्छा है बहुत मज़ा आगए हैंके लोगों से मिलकर